हेलो फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल में स्वागत है आज बनाएंगे कीटो बर्गर, जिसे हम यो इस्टाइल में बनाएंगे तो कीटो बर्गर बनाने के लिए मैंने कैबेज को गोलाई में काटा हुआ है पनियर को भी मैंने बड़ी टुक्डुमा काटा हुआ है सीमला मिर्च और टमाटर को मैंने रिंक्स में काटा है तो चलिए शुरू करते हैं कीटो बर्गर बनाना बहुत ही जल्दी बन जाता है ये तो एक पैन को गरम करके उसमें ओईल डालना है आप चाहो तो इसमें बटर का यूज भी कर सकते हैं तो अब इसमें पनीर डालेंगे उसे फ्राई होने देंगे जब ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसे पलड देंगे उसके बाद भी दूसरी तरफ भी हम फ्राई करेंगे इस तरह से आप कीटो बर्गर बनाएगे बहुत ही जल्दी बन जाता है इसमें हम आलो की टिक्या का यूज नहीं करेंगे पनीर फ्राई हो गए है अब सेम पैन में हम पत्ता गोबी को डालेंगे इसे हम 20 सेकंड के लिए ही फ्राई करेंगे ज्यादा देर तक नहीं करना है उसके बाद हम पत्ता गोबी को निकाल देंगे यह बहुत ही जल्दी बन जाता है इसे आप कभी भी बना सकते हैं बच्चों के लिए तो बहुत ही हल्दी है तो आप इसे जरूर बनाएए मैं पत्ता गुवी को निकाल दूँगी अब इसमें मैं डालूँगी सिमला मिर्च और टमाटर इन्हें भी थोड़ देर के लिए फ्राइ होने देंगे उसके बाद इन्हें भी हम निकाल देंगे सारी चीज़ों को मैंने निकाल दिया है ये देखिए अब हम बर्गर तयार करेंगे ये पांच मिनट में बन जाती है ये रेसिपी आप ट्राइ जरूर करें बहुत ही आसान है बनाना सबसे पहले मैं मेनुईज डालूँगी पत्ता गोबी में मैं तीन बर्गर बना रही हूँ उसके बाद टेमेटो केचप डालूँगी सारी चीज़ों स्प्रैट कर देंगे इसमें फैलाना है अब इसमें मैं पनीर डालूँगी जिसे हमने फ्राइ करके रखा हुआ है पनीर को मैंने सारी बर्गर में रख दिया है और टामाटर भी रख दूँगी मैं उसके बाद सिम्ला मिट्ची भी अब इसमें थोड़ा सा चीज डालूँगी चीज डालने के बाद इसमें थोड़ा सा और गयने और नमक डाल दूँगी अब उपर से ही दूसरा पत्ता लगा के बर्गर तयार हो गया है कीटो बर्गर बनाना बहुत ही आसान है देखिए कितना डेलिसस लग रहा है और खाने में बहुत ही हल्दी और टेस्टी होता है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ